हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं नाश्ते की recipe जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार हो जाता है। बड़े बड़े रेस्टोरेंटों में आप इसको महँगे में लेकर खाते हैं, पर अपने घर पर बहुत ही कम सामानों से इसको बनाकर खा सकते हैं। ना ही इसमें मैदे का यूज हुआ है, ना ही सूजी और ना ही आटे का, फिर भी बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है बहुत ही कम सामानों से। वैसे भी हम बहुत कम सामग्रियों से ही कोई भी नाश्ता या सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत ही कम सामानों से बनाते हैं, क्योंकि बाहर बहुत से लोग ऐसे हैं बहुत सामान नहीं इकट्ठा कर पाते हैं तो उनको मतलब दिक्कत होती है, तो हम कम से कम सामग्रियों से ही बनाते हैं जो भी recipe बनाते हैं। तो चलते हैं अपनी recipe की तरफ। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले हमने आधा चम्मच जीरा लिया। जीरा को ऐसे ही पैन में डालकर बिना ऑयल के ऐसे ही हमें चटका लेना है। दो मिनट के लिए अच्छे से इसको भून लेना। देख सकते हैं अच्छे से इसमें जब चटकने लगे या फूल जाए अच्छे से तभी हम कोई चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। दो मिनट के लिए अच्छे ही से इसको हमें धीमी आंच पर चटकने लेना है। देख सकते हैं अब अच्छे से चटकने लगा है तो एक चम्मच बेसन इसी में ऐसे ही डाल देंगे बिना ऑयल के। अब इसको भी धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से ब्राउन करेंगे जब तक इसका कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए और अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। बेसन भूनते हैं तो पूरे घर में खुशबू वैसे भी आने लगती है। देख सकते हैं गोल्डन गोल्डन हो चुका है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी। जो इसके लम्स वगैरह गिल्टी हैं उनको हमें चम्मच की मदद से ऐसे ही फोड़ देनी है, बिल्कुल गिल्टी नहीं रहनी चाहिए और बहुत ही बढ़िया खुशबूदार हमारा बेसन तैयार हो चुका है। इसको हमें ठंडाने के लिए रख देना है। अब यहाँ पर हमने एक कप चावल का आटा लिया है। हाँ दोस्तों, हमने सिर्फ चावल का आटा ही लिया है। और देख सकते हैं आप हमने मार्जिन के लिए एक कप लिया है, आप चाहे तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला है, इससे का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है। और यहाँ पर हमने स्वाद अनुसार थोड़ा सा एक चुटकी नमक लिया है, अपने हिसाब से आप नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। देख सकते हैं इस तरीके से थोड़े मसाले से ही हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। और इसमें थोड़ा सा हमें चाहे तो आप सरसों का तेल या घी या रिफाइंड ऑयल जो भी चाहें सो इसमें डाल सकते हैं अपने हिसाब से, और चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं। पर यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल लिया है एक चम्मच, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो इससे क्या होगा, बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर एक चुटकी हमने अजवाइन ली, अच्छे से क्रश करके डाल दी है। अब देख सकते हैं हल्के हल्के हाथों से सारी सामग्रियों को हमें मिक्स कर लेना है, जिससे ऐसे अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो इसका जो फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से हमें डो तैयार कर लेना है। डो हल्का गीला ही रहना चाहिए कि बहुत ही ज़्यादा हमें टाइट डो नहीं लगाना है, क्योंकि जो डो लगाएंगे तो हल्का ढीला रहेगा तो इससे हमें बनाने में कोई तकलीफ नहीं होगी। देख सकते हैं हाथों में थोड़ा थोड़ा लग रहा है, पर इस तरीके से इसको हम रख देंगे, अच्छे से फूल जाएगा। उसके बाद में इसकी जो हम recipe बनाएंगे बहुत ही बढ़िया बनेगी। आटा पहले से ही हमें लगा कर रख देना है जिसकी अच्छे से ये फूल जाए। जब फूल जाता है तो इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है दोस्तों। इस तरीके से इसको हमें दो मिनट के लिए इसे रख देना, तब तक लिए हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। अब यहाँ पर हमने दो आलू लिए हैं उबले हुए, आप चाहें तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा आलू कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने कद्दूकस लिया है, इस तरीके से इसको हमें कद्दूकस कर लेना है। अब कद्दूकस किए हुए आलू में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर इसका आता है। चाहे तो आप फोड़ कर भी बना सकते हैं, पर यहाँ पर हमने कद्दूकस कर करके ही आलू को लिया है। देख सकते हैं इस तरीके से मैं सारे कद्दूकस को आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब यहाँ पे थोड़े से और मसाले हम लेंगे, थोड़ा सा स्वाद अनुसार पहले हमने सबसे पहले नमक डाला है।
नमक अच्छे से आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा हमने धनिया पाउडर डाला है और यहाँ पे थोड़ा सा हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है, जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया तीखा तीखा बनकर तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो मिर्च की भी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला लिया है और थोड़ा सा चाट मसाला लिया है। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, क्योंकि तीखा खट, अब खट्टा जब होगा तो बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। अब इसी बेसन को इसी में हमें डाल देना, जिससे कि इसमें जो गीलापन होता है आलू का बिल्कुल नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से इसमें खुशबू आने लगी। अब यहाँ पर थोड़े से में बहुत बारीक कटे हुए प्याज लेने हैं। इसे चॉप किया हुआ प्याज लिया है। आप चाहे तो बगैर प्याज के भी बना सकते हैं अगर बनाना चाहते हैं, नहीं तो प्याज डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और शिमला मिर्च ली है और हरी मिर्च ली है। आप चाहे तो इसमें सब्जियाँ अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो धनिया, गोभी पत्तियाँ, जो भी आप सब्जी डालना चाहते हैं वो उसमें डालकर खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। पर हमने इतनी ही सब्जियों से इसको बनाकर तैयार किया है। आप हल्के हल्के चम्मच से इसको हमें मिक्स कर लेना है, हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं, पर यहाँ पर हमने थोड़े से चम्मच से इसको मिक्स किया जिससे से अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद इस पर हाथों से भी हम मिक्स करेंगे। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया अच्छे से मिक्स होने लगा है सारी सामग्रियाँ। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरी तरह से अपने घर पर इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बड़े बच्चे तो बहुत ही प्यार से खाते हैं, कोई मेहमान भी आ जाए उसको बनाकर खिलाओ तो कुछ भाप भी नहीं पाता है कि बिल्कुल काला जामुन जैसे लगते हैं खाने में, अंदर से बहुत ही तीखे तीखे खट्टे लगते हैं तो बहुत ही बढ़िया लगता है। अब इसके हम मसाले तो हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसके हमें छोटे छोटे बॉल्स बना लेने, बॉल्स अब अपने हिसाब से बनाने हैं कि हमें कितने बड़े जो बॉल्स बनाए हैं वो उतनी हिसाब से यहाँ पर हम आलू का बॉल्स बनाएंगे। अब इस तरीके से हमें आलू के बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे बॉल्स इसी तरीके से कम ज़्यादा जैसे भी आप रखना चाहते हैं उस तरीके से छोटे छोटे या बड़े बड़े बॉल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। सारे बॉल्स हमारे इसी तरीके से बनकर तैयार हो जाएंगे। देख सकते हैं सारे बॉल हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इस तरीके से आप सारे बॉल को पहले ही बनाकर तैयार कर लें, चाहे तो साथ में बना सकते हैं। तब आप यहाँ पर हमें एक कढ़ाई में हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। रिफाइंड ऑयल गर्म होने लगा है तो अपने हाथों से हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे। उसके बाद चावल का आटे को हम लेकर अच्छे से इसको हमें इस तरीके से इसकी जो हम पूड़ियाँ इसी बना लेनी, हाथों से ही बनानी है, क्योंकि ढीला डो हमारा था, बहुत ही ना ज़्यादा ढीला था ना ही बहुत ज़्यादा कड़ा, मीडियम साइज़ का डो था। तो देख सकते हैं अच्छे से इसके जो हमारी है पूड़ियाँ बनने लगी हैं, बिल्कुल हाथों से ही बनकर तैयार हो जाती हैं। देख सकते हैं इस तरीके से हमें पूड़ियाँ बना लेनी है। पूड़ियाँ बनाने तो बहुत ही आसान है, हल्के हाथों से बनाएंगे तो बहुत बढ़िया बन जाएगा। अगर ज़्यादा ही कड़े हाथ लगाएं तो क्या होगी, ये चावल का आटा है बहुत जल्दी खसखस होता है तो बहुत जल्दी टूट जाता है। इस तरीके से इसको मैं बोल को इस तरीके से गोल गोल कर लेना। अब हल्के हाथों से आटा लगा लेना है। इससे क्या होगा, हमारी जो लोइयाँ ऊपर से बनाएंगे तो आटा अच्छे से चपक जाएगा। अब हल्के हल्के हाथों से जैसे काला जामुन बनाते हैं उस तरीके से हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से हमें बना लेना। बहुत ही ज़्यादा कड़े हाथ बिल्कुल नहीं लगाना है। इस तरीके से हमें बोल बनाकर तैयार कर लेने हैं।
अब देख सकते हैं सारे बॉल्स हमारे इस तरीके से बनाकर हमें तैयार कर लेने हैं। अब दोबारा से भी दिखाएँगे इस तरीके से हमें बॉल बनाने हैं। बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं। बस हाथ हल्के ही हमें लगाने हैं और थोड़ा सा आटा लगाकर अच्छे से गोल गोल काला जामुन जैसे बना लेने हैं। इस तरीके से आप सभी बना सकते हैं अपने घर पर और बहुत ही बढ़िया लगता है दोस्तों। जब आप इस नाश्ते को अपने हाथों से बनाकर खाओ तो बहुत ही मज़ा आता है दोस्तों। क्योंकि बाहर तो हर चीज़ मिल जाती है पर अपने घर पर जब बनाकर खाते हैं उसका मज़ा ही कुछ अलग है। आप देख सकते हैं तेल अच्छे से गर्म हो गया तो बोल को इसी में हमें डाल देना है। हल अब धीमी धीमी आँच पर पहले नहीं करना है, पहले ज़्यादा ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद धीमी आँच कर देना है, क्योंकि हल्के ही हल्के क्रिस्पी करेंगे तो बहुत ही अंदर तक अच्छे से पक जाएँगे, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। अगर ज़्यादा गैस का फ्लेवर हाई कर देंगे तो क्या होगा, ऊपर से जल जाएँगे, अंदर तक क्रिस्पी नहीं हो पाएँगे। देख सकते हैं बहुत ही गोल्डन गोल्डन हो रहे हैं। इस तरीके से हमें सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब दोबारा से भी इसी तरीके से हमें बॉल डालकर अच्छे से फ्राई कर लेने हैं। बहुत ही बढ़िया देख सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी हमारे सारे बॉल्स बनकर तैयार हो चुके हैं। इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों कि पूछिए मत, बनाते ही मुँह में पानी आ जाता है। चाकू की मदद से बहुत ही क्रिस्पी है, देख सकते हैं चाकू से भी नहीं कट रहा है, अलग हो जाता है। अगर हाथों से तोड़ेंगे तो बहुत ही बढ़िया अंदर तक अच्छे से टूट जाते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं दोस्तों। हमें तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये बोल की recipe. आप चाहे तो जो भी नाम देना चाहते हैं वो नाम दे सकते हैं, पर हमें इसको हम बोल की recipe ही कहते हैं, बोल चटपटे वाले बोल्स कहते हैं। देख सकते हैं हमने इसको जेम के साथ लिया है। आप चाहें तो ग्रीन चटनी या चाय यानी कॉफ़ी इस जिसके साथ भी लेना पसंद करते हैं उसके साथ इसको ले सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा दोस्तों टेस्टी लगता है। एक बार मेरे तरीके से अपने घर पर इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर हमारा वीडियो आप लोगों को थोड़ा भी पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि recipe बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है दोस्तों। अगर आप लोग कमेंट नहीं करते हैं या हमारी recipe को अगर नहीं अच्छी लगे तो आप बता सकते हैं कि आपकी recipe नहीं अच्छी लगी है, हम कमेंट कर सकते हैं, या कोई कमी रह जाती है वो भी हमको बता सकते हैं, क्योंकि हम नए नए यूट्यूबर हैं, हमने कभी ये काम किया नहीं, पहली बार करते हैं, तो आप लोग हमें सलाह दे सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना अपना ध्यान रखिएगा।